Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आप सभी को study with Aim के द्वारा हिंदी की क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है। ये क्लास डेली शाम पाँच बजे आप सभी को प्रोवाइड कराई जाती है, जो कि आपके आगामी Uttarakhand Police, पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड व अन्य एक दिवसीय सभी परीक्षाओं हेतु काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। और अभी तक काफ़ी सारी क्लासेस आप सभी को हिंदी की प्रोवाइड करा दी गई हैं। तो जिन लोगों ने पुरानी क्लासेस नहीं देखी हैं, study with Aim पर प्लेलिस्ट अपडेट कर दी गई है, तो वहां पे आप विजिट करके अभी तक के सारी क्लासेस को एक साथ देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, आदिकाल में पहेलियों एवं मुकरियों की रचना करने वाले कवि कौन थे? तो देखिए, आदिकाल में पहेलियों एवं मुकरियों की रचना करने वाले कवि थे अमीर खुसरो। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, अमीर खुसरो जो थे ये चौदहवीं सदी के लगभग दिल्ली के निकट रहने वाले प्रमुख कवि, शायर, गायक और संगीतकार थे। अमीर खुसरो प्रथम मुस्लिम कवि थे जिन्होंने हिंदी शब्दों का खुलकर प्रयोग किया और ये पहले व्यक्ति थे, ध्यान दीजिएगा, अमीर खुसरो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदी, इसके अलावा हिंदवी और फारसी में एक साथ लिखा। तो आपसे पूछा जाए कि वे पहले व्यक्ति कौन थे जिन्होंने हिंदी, हिंदवी और फारसी में एक साथ लिखा, तो ये थे अमीर खुसरो। और इन्हें खड़ी बोली, खड़ी बोली के आविष्कार का श्रेय भी दिया जाता है। अमीर खुसरो को ही खड़ी बोली के आविष्कार का श्रेय दिया जाता है और अमीर खुसरो को हिंद का तोता भी कहा जाता है। तो आपको यहाँ पे इम्पोर्टेंट पॉइंट बताए जा रहे हैं, ये आप नोट डाउन कर लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखें, आदिकाल को आधार काल किसने कहा? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, आदिकाल को आधार काल किसने कहा ये बताना है। देखिए, सबसे पहले आदिकाल की अगर हम बात करें तो आदिकाल किसे कहा जाता है? देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहास में लगभग आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी हिंदी साहित्य के इतिहास में लगभग आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के मध्य तक के काल को क्या कहा जाता है? आदि काल कहा जाता है। और इस युग को यह नाम डॉक्टर हाजरी प्रसाद द्विवेदी से मिला। आदिकाल को आदिकाल नाम किससे मिला? डॉक्टर हाजरी प्रसाद द्विवेदी से मिला। डॉक्टर हाजरी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को आदिकाल नाम दिया। अब देखिए आदिकाल को आधार काल किसने कहा, यहाँ पे ये बताना है। तो देखिए आदिकाल को आधार काल नाम दिया था किसने? डॉक्टर मोहन अवस्थी ने। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। आदिकाल को आधार काल किसने कहा था पूछा जाए तो डॉक्टर मोहन अवस्थी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और आदिकाल को आदा आदिकाल नाम किसने दिया पूछा जाए तो डॉक्टर हाजरी प्रसाद द्विवेदी आपको करेक्ट करना पड़ेगा। तो इसको आप बहुत ध्यान से करिएगा इस क्वेश्चन को और ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन में। और देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो थे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को क्या कहा? वीर गाथा काल कहा, वीर गाथा काल कहा। और इसके अलावा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जो हैं इन्होंने इस काल को वीर काल कहा। तो किस कवि ने इसे किस काल के नाम से पुकारा, तो ये आपको पता रहना चाहिए। और राम कुमार वर्मा जो हैं, डॉक्टर राम कुमार वर्मा की बात करें तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने इस काल की प्रमुख प्रवृत्तियों के आधार पर इसको क्या कहा? चारण काल। डॉक्टर राम कुमार वर्मा जो हैं इन्होंने इसे चारण काल कहा। और सांकृत्यायन ने इसे सिद्ध समन्वय काल कहा। जो आपके राहुल सांकृत्यायन है ना, लेखक, प्रसिद्ध लेखक हैं राहुल सांकृत्यायन, तो इन्होंने इसे सिद्ध सामान्य काल कहा था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आल्हा और उदल किस राजा के सामंत थे? तो देखिए आल्हा और उदल की बात करें तो ये राजा परमाल के सामंत थे। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नाथ पंथ के प्रवर्तक कौन है? तो देखिए नाथ पंथ जो है आपका, इसके प्रवर्तक बताने हैं कौन है, इसके प्रवर्तक माने जाते हैं कौन? गोरखनाथ। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो देखिए सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? चौरासी सिद्ध माने जाते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सिद्ध साहित्य जो है ये ब्रिज यानी सिद्धों द्वारा रचा गया साहित्य है। ध्यान दीजिएगा, सिद्ध जो साहित्य है, सिद्ध साहित्य किसके द्वारा रचा गया है? ब्रज यानी सिद्धों द्वारा रचा गया साहित्य है और इसका संबंध किस धर्म से है पूछा जा सकता है ये भी आपका। तो इसका संबंध है बौद्ध धर्म से, बौद्ध धर्म से इसका संबंध है और इनकी संख्या चौरासी है, 84 इनकी संख्या मानी जाती है। जिनमें से देखिए कौन-कौन से प्रमुख हैं, मुख्य जो हैं वो मैं बता देती हूँ। इनमें से सरहप्पा, सबरप्पा, लुईप्पा, इसके अलावा डोम्भिप्पा, कुरियप्पा आदि इसमें से मुख्य हैं। और सरहप्पा जो हैं, सरहप्पा प्रथम सिद्ध कवि थे, याद रखेंगे सरहप्पा जो थे ये कौन थे? ये प्रथम सिद्ध कवि थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन अष्टछाप का कवि नहीं है? तो देखिए इनमें से बताना है कौन कवि ऐसा है जो कि अष्टछाप का कवि नहीं है। तो ये कवि हैं हरिप्यास देव। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अष्टछाप की बात करें तो अष्टछाप जो है ये महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य जी एवं उनके पितृ श्री विठ्ठलनाथ द्वारा संस्थापित आठ भक्तिकालीन कवियों का एक समूह था। ध्यान दीजिएगा अष्टछाप क्या है ये भी आपको पता रहना चाहिए, यहाँ से भी रिलेट करके आयोग द्वारा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अष्टछाप महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य जी एवं उनके पुत्र श्री विठ्ठलनाथ द्वारा संस्थापित आठ भक्तिकालीन कवियों का एक समूह है, जिन्होंने अपने विभिन्न पद एवं कीर्तनों के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण की विभिन्न लीलाओं का गुणगान किया। और अष्टछाप की स्थापना कब हुई ये भी पूछा जा सकता है। तो अष्टछाप की स्थापना हुई थी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। और अष्टछाप कवि कौन-कौन से थे? आठ कवि आते हैं ना अष्टछाप कवि में, आठ अष्ट मतलब आठ कवि नाम से ही पता चल रहा है। तो अष्टछाप कवि कौन-कौन से थे? एक तो थे आपके कुंभन दास, दूसरे थे सूरदास, तीसरे थे कुंभन दास भी थे, सूरदास भी थे, तीसरे थे आपके कृष्णदास, चौथे थे परमानंद दास, पांचवे थे गोविंद स्वामी दास और छठे थे आपके छीत स्वामी, सातवें से नंद दास और आठवें कौन थे? चतुर्भुज दास। तो आठ ये कवि थे, अष्ट छाप कवि में से एक थे ये आठ कवि। और इन कवियों में सूरदास जो थे, ये ध्यान रखेंगे, इन कवियों में आठ कवियों में से सूरदास प्रमुख थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हठ योग का उपदेश किसने दिया था? तो देखिए हठ योग का जो उपदेश था ये दिया था किसने? गोरखनाथ ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राम कथा सुंदर कर तारी संशय विहग उड़ावन हारी, इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो देखिए आपको यहाँ पे जो पंक्तियाँ दी हुई हैं इनमें से कौन सा अलंकार है ये बताना है। तो इनमें है आपका रूपक अलंकार। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए रूपक अलंकार कहाँ पे होता है? जहाँ उपमेय, जहाँ पर उपमेय और उपमान, जहाँ पर उपमेय और उपमान को एक रूप मान लिया जाता है वहाँ पर होता है कौन सा अलंकार? रूपक अलंकार। उपमेय मतलब जिसकी तुलना की जाए और उपमान मतलब होता है जिससे तुलना की जाए। अब यहाँ पे आपको जो पद दिया हुआ है क्या है? राम कथा सुंदर करतारी संशय विहग उड़ावन हारी। प्रस्तुत पद में रामचरित मानस की कथा को सुंदर ताली यानी कि हाथों से बजाई जाने वाली जो ताली है तो ताली के रूप में तथा हृदय के संशय को विहग यानी कि हृदय की जो संशय है इसको किसके रूप में? विहग यानी कि विहग का मतलब होता है पक्षी, पक्षी के रूप में माना गया है। जैसे कि ताली के बजाने से पक्षी उड़ जाते हैं, वैसे ही राम कथा के सुनने से हृदय के संशय दूर हो जाते हैं। तो यहाँ पर उपमेय और उपमान को एक रूप मान लिया गया है, तो यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार हो जाएगा? रूपक अलंकार। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कबीर कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, यह कथन किस आलोचक का है? तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आज का ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो आप सभी लोग एंड तक बने रहें। तो देखिए कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, यह कथन किस आलोचक का है? तो ये कथन है हाजरी प्रसाद द्विवेदी जी का। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, सखी संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया था? तो देखिए सखी संप्रदाय जो था इसका प्रवर्तन किया था स्वामी हरिदास ने। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। सखी संप्रदाय निम्बार्क मत का एक शाखा है, ये ध्यान रखेंगे किस मत का, निम्बार्क मत का ये एक शाखा है, निम्बार्क मत की एक ये शाखा है सखी संप्रदाय, जिसकी स्थापना स्वामी हरिदास ने की थी और इसे हरिदासी संप्रदाय भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि किसने कहा था? तो देखिए तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि कहा गया और किसके द्वारा ये कहा गया? नाभा दास के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मीरा की भक्ति किस प्रकार की है? तो देखिए मीरा की जो भक्ति है ये माधुर्य भाव की भक्ति है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भक्ति काल हिंदी काव्य का स्वर्ण युग है, यह कथन किसका है? तो देखिए भक्ति काल हिंदी काव्य का स्वर्ण युग है, ये कथन किसने दिया था? ये कथन दिया था जॉर्ज ग्रियर्सन ने। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग इस सेशन को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। काफ़ी महत्वपूर्ण ये सेशन है आपके आगामी सभी उत्तराखंड एग्जाम के लिए, तो आप सभी लोग इसे शेयर ज़रूर कीजिए और काफ़ी मेहनत से ये आप सभी लोगों के लिए ही बनाया जा रहा है, तो आप सभी लोग study with Aim से जुड़कर इसका लाभ जरूर उठाएं। अगला क्वेश्चन है, शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन हैं? तो देखिए शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा वल्लभाचार्य। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन द्विवेदी युग के कवि नहीं है? तो देखिए द्विवेदी युग के कौन कवि नहीं है ये बताना है। तो देखिए द्विवेदी युग की अगर हम बात करें तो कौन कवि नहीं है ये मैं आपको बताती हूँ। लेकिन देखिए द्विवेदी युग जो है ये हिंदी साहित्य में भारतेंदु युग के बाद का समय है। आपने भारतेंदु युग भी पढ़ा होगा ना हिंदी साहित्य में। तो हिंदी साहित्य में भारतेंदु युग के बाद का जो समय है इसको द्विवेदी युग कहा जाता है और इस युग का नाम महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर रखा गया है। और आपसे पूछा जाए कि द्विवेदी युग के कवि कौन-कौन हैं, तो देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी, इसके अलावा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, इसके अलावा श्रीधर पाठक, श्रीधर पाठक और मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त ये द्विवेदी युग के कवि हैं, ये ध्यान रखेंगे। द्विवेदी युग के कवि कौन-कौन हैं ये आपको ध्यान में रखना है। और निम्नलिखित में से द्विवेदी युग के कवि कौन नहीं है आपसे पूछा जाए तो कौन नहीं है? रांगेय राघव नहीं है। बाकी त्रिलोचन प्रसाद पांडे भी हैं, गोपाल शरण सिंह भी हैं, लेकिन रांगे पांडव, सॉरी रांगेय राघव नहीं है। अगला क्वेश्चन देखें, प्राचीन पंडित और कवि किसकी रचना है? तो देखिए प्राचीन पंडित और कवि ये रचना बतानी है किसकी है। तो देखिए यह जो रचना है ये है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए प्राचीन पंडित और कवि इनका अनुदित गद्य है, ये ध्यान रखेंगे। महावीर प्रसाद द्विवेदी का ये क्या है, अनुदित गद्य है। बताएं ये किस विधा की रचना है, भी पूछ लिया जाता है ना आयु के द्वारा, तो आपको याद रखना है। और महावीर प्रसाद द्विवेदी जो हैं इन्होंने सरस्वती पत्रिका जो है ना इसका 18 वर्षों तक संपादन किया और हिंदी patrkarita में ये एक महान कीर्तिमान इन्होंने स्थापित किया है। और ये खड़ी बोली हिंदी की कविता के प्रारंभिक और महत्वपूर्ण कवि थे। महावीर प्रसाद द्विवेदी हिंदी के पहले साहित्यकार थे जिनको आचार्य की उपाधि मिली है। ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपसे पूछा जाए कि हिंदी के पहले साहित्यकार कौन थे जिनको आचार्य की उपाधि मिली, तो ये थे आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, जिन्हें आचार्य की उपाधि सबसे पहले मिली थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गोरख बानी के संपादन, गोरख बानी के संपादन यानी संपादक कौन है? तो देखिए गोरखबानी के संपादक हैं कौन? पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल, इनके जन्म की अगर हम बात करें तो पौड़ी गढ़वाल के लैंसडाउन के समीप पाली गांव में इनका जन्म हुआ था दिसंबर 1901 में। और इन्होंने काशी हिंदी विश्वविद्यालय से स्नातक तथा स्नातकोत्तर हिंदी विषय में किया। और इन्होंने अंग्रेजी में अपना शोध ग्रंथ, अंग्रेजी में इनका एक शोध ग्रंथ है the Nirgun school of Hindi poetry विषय पर वर्ष 1931 में इन्होंने लिखा था। ये ध्यान रखेंगे, इन्होंने अंग्रेजी में अपना एक शोध ग्रंथ लिखा the Nirgun school of Hindi poetry subject नाम से वर्ष 1931 में। और हिंदी विषय में डॉक्टरेट करने वाले ये पहले व्यक्ति हैं पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल। और गोरखबानी, इसके अलावा रामानंद रामानंद नामक पुस्तकों की इन्होंने रचना की है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने। तो कई बार आपको बताती हूँ हिंदी की सीरीज़ में पीताम्बर दत्त जो बड़थ्वाल हैं इनके बारे में अक्सर पूछा भी जाता है इनके बारे में आयोग के द्वारा, तो आप इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग शेयर कर लीजिए, पसंद आ रही है तो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नंद दुलारे वाजपेयी की समीक्षा कृति कौन थे? तो देखिए कौन है, तो देखिए नंद दुलारे की वाजपेयी समीक्षा कृति बतानी है, इनमें से कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना नामक आलोचनात्मक कृति के लेखक कौन है? तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना नामक आलोचनात्मक कृति के लेखक बताने हैं, तो ये लेखक कौन है? Doctor Ramvilas Sharma. Option C यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए डॉक्टर रामविलास शर्मा आधुनिक हिंदी साहित्य के सुप्रसिद्ध आलोचक, निबंधकार, विचारक एवं कवि थे। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना नामक कृति वर्ष 1955 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी और वर्ष 1903 ईस्वी में इसे तो इसका जो प्रकाशन हुआ था ये आपको याद रखना है, वर्ष 1955 ईस्वी में हुआ था। चलिए अगला देखेंगे, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन किस वर्ष प्रारंभ किया? तो देखिए आपको मैंने अभी बताया कि महावीर द्विवेदी जो हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी जिन जो हैं, इन्होंने सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य किया, 18 वर्षों तक किया मैंने बताया ना। तो इन्होंने इस पत्रिका का संपादन कार्य किस वर्ष प्रारंभ किया ये बताना है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 1903। वर्ष 1903 ईस्वी में महावीर प्रसाद द्विवेदी जो हैं इन्होंने सरस्वती नामक पत्रिका का संपादन शुरू किया, यानी कि सरस्वती पत्रिका ये पत्रिका के ये संपादक नियुक्त हुए वर्ष 1903 में। और महावीर प्रसाद द्विवेदी एक ऐसे साहित्यकार थे जो बहुभाषी होने के साथ ही साहित्य के इतर विषयों में भी समान रुचि रखते थे। और वर्ष 1903 से लेकर वर्ष 1920 ईस्वी तक इन्होंने सरस्वती नामक मासिक पत्रिका का संपादन कर कीर्तिमान स्थापित किया था, वर्ष 1903 से लेकर वर्ष 1920 तक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रियवास का प्रथम प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो देखिए प्रियवास का जो प्रथम प्रकाशन हुआ था ये हुआ था किस वर्ष? वर्ष 1914 में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कवि वचन सुधा के संपादक थे। तो देखिए कवि वचन सुधा इसके संपादक बताने हैं कौन थे? तो इसके संपादक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र सॉरी भारतेंदु युग कब से लेके कब तक था ये आप कमेंट करके बताएं जल्दी से कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन है, राजा भोज का सपना कहानी के लेखक कौन है? तो देखिए राजा भोज का सपना ये एक कहानी है और इसके लेखक बताने हैं, तो इसके लेखक हैं राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, छायावाद विलायती अभिव्यंजनावाद का विलायती संस्करण है, यह कथन किसका है? तो देखिए यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, महादेवी वर्मा को किस काव्य संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया? तो देखिए महादेवी वर्मा जो है इन्हें किस काव्य संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो काव्य संग्रह था ये था यामा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। वर्ष उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में यामा रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया महादेवी वर्मा को। और नीरजा, नीरजा इनका एक कविता संग्रह है, कविता संग्रह है इनका एक नीरजा, जिनके लिए इनको सेक्सेरिया सम्मान से सम्मानित किया गया। और वर्ष उन्नीस सौ उनासी में साहित्य अकादमी की सदस्यता ग्रहण करने वाली ये पहली महिला थी महादेवी वर्मा। ये भी आपका इम्पोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जालपा हिंदी के किस प्रसिद्ध उपन्यास की नायिका हैं? तो देखिए जालपा जो है ये हिंदी के किस प्रसिद्ध उपन्यास के नायिका है ये बताना है आपको। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गबन। ये प्रसिद्ध उपन्यास कौन सा है? गबन है। अगला क्वेश्चन है, भाषा और समाज पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए भाषा और समाज पुस्तक के लेखक बताने हैं यहाँ पे, तो इस पुस्तक के लेखक हैं रामविलास शर्मा, डॉक्टर रामविलास शर्मा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आवारा मसीहा के लेखक कौन है? तो देखिए आवारा मसीहा इसके लेखक बताने हैं, तो आवारा मसीहा के लेखक हैं विष्णु प्रभाकर, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छायावाद का स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किस आलोचक ने कहा है? तो देखिए छायावाद का स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह ये किस आलोचक ने कहा है? तो ये आलोचक हैं कौन? डॉक्टर नगेंद्र, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जहाज का पंछी पंछी किस प्रकार का उपन्यास है? तो देखिए जहाज का पंछी ये किस प्रकार का उपन्यास है ये बताना है। तो ये एक मनोवैज्ञानिक उपन्यास है और इसकी रचना किसने की है आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, क्या भूलूं क्या याद करूं किसकी आत्मकथा का पहला खंड है? तो देखिए क्या भूलूं क्या याद करूं ये किसकी आत्मकथा का पहला खंड है? ये है हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा का पहला खंड। और लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का कि कविता के नए प्रतिमान किस आलोचक की कृति है? तो देखिए कविता के नए प्रतिमान ये कृति है किस आलोचक की? नामवर सिंह की, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो ओके गाइस, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये आज का सेशन काफ़ी महत्वपूर्ण है और एंड तक आप सभी लोग इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। रात को आठ बजे आपका प्रैक्टिस सेट आने वाला है, उसके लिए भी आप तैयार रहें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।